Welcome to V classes guys. दोस्तों आज हम लोग झारखंड excise constable के लिए Jharkhand gk क्लासेस करने वाले हैं, ठीक है। Jharkhand gk क्लासेस करने वाले हैं और ये फ्रेंड्स आपके एग्जामिनेशन में पूछे जाने वाले ये मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस रहेंगे। आप यकीन मानो दोस्तों यहाँ से क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन में देखने को ज़रूर मिलेगा, ठीक है। और इससे पहले हमने दोस्तों क्लास नाइन कंप्लीट करी थी, आज दोस्तों हम लोग क्लास टेन करने वाले हैं, ठीक है। तो आपको पीडीएफ चाहिए होगी तो टेलीग्राम से लिंक ज़रूर करना, वहाँ से पीडीएफ आप प्राप्त कर सकते हो, ठीक है। और बताना चाहूँगा फ्रेंड्स कि excise constable की दौड़ जो है फिजिकल बहुत जल्द डेट देने वाली है। फिजिकल की जो डेट है वो बहुत जल्द देने वाली है और फिजिकल के बाद दोस्तों रिटन एग्जामिनेशंस बहुत जल्द लेने वाली है। तो आपको दोस्तों फिजिकल के साथ साथ आपको रिटन की एग्जामिनेशंस की तैयारी जारी रखनी है, कंटिन्यू रखना है, ठीक है। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपको देखना बहुत ज़रूरी है। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हमने कंप्लीट करवा दी है, तो सारे सब्जेक्ट के क्लासेस मिल जाएगी आपको। तो वीडियोज़ के प्लेलिस्ट पे ज़रूर विजिट करना, ठीक है। चैनल के प्लेलिस्ट पे ज़रूर विजिट करना। और बताना चाहता हूँ कि झारखंड सीजीएल का भी दोस्तों हमने झारखंड सीजीएल का भी कुछ कुछ जो सब्जेक्ट का जो है दोस्तों हमने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कंप्लीट करी है। और अगर आप सीजीएल से बिलोंग करते हो, सीजीएल की तैयारी करते हो दोस्तों, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर सकते हो। और अगर आप नए हो दोस्तों तो सब्सक्राइब जरूर करना, ठीक है। सब्सक्राइब लाइक शेयर जरूर करो। तो चलिए हम लोग विदाउट लेट दोस्तों सेशन को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। और हम लोग विथ एनालिसिस विथ एनालिसिस के साथ हम लोग क्लासेस को कवर करेंगे, जहाँ से दोस्तों एक क्वेश्चन के साथ आपको अनेकों क्वेश्चंस और भी गेन करने की कर, करने का अब मौका मिलेगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं दोस्तों पहले क्वेश्चंस के साथ, ठीक है। तो झारखंड राज्य संबंधित दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि फोर्टी फिफ्टी क्वेश्चंस पूछने वाले हैं, ठीक है। तो आपके excise constable के लिए दोस्तों फिफ्टी क्वेश्चंस होगा Jharkhand gk का, तो बहुत ज़्यादा वेटेज है, तो आपको शुरू से अंत तक केयरफुली सेशन को देखना है, ठीक है। चलो बात करते हैं पहले क्वेश्चन पे आते हैं कि ताम्रपाषाण काल किसे कहते हैं। ताम्रपाषाण काल किसे कहते हैं दोस्तों? देखिए ताम्रपाषाण काल, देखिए पहले तो बात हुई तो ताम्रपाषाण काल दो शब्दों में, ठीक है, दो शब्दों में, दो शब्दों से मिलकर बना है, ठीक है, दो शब्दों से मिलकर बना है, ताम्र प्लस पाषाण, ठीक है, ताम्र प्लस पाषाण, ठीक है। और इसका मतलब होता है दोस्तों पत्थर को तांबा के साथ प्रयोग जिसमें अधिकतम उपयोगिता साबित हो, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि इस काल में दोस्तों जो तांबा का जो यूजेज था बहुत ज़्यादा था, ठीक है। तांबा का यूजेज स्टार्ट हो चुका था और ये पीक पॉइंट पे था तांबा का यूजेज, ठीक है। देखिए ता, ताम्रपाषाण काल कब से कब से कब काल, अगर आपसे पूछा जाए कि ताम्रपाषाण का जो कार्यकाल है दोस्तों कब से कब तक है, तो आपको याद रखना है दोस्तों कि 4000 ईसा पूर्व से लेकर 1000 ईसा पूर्व तक ये ताम्रपाषाण काल कहलाता है, ठीक है। ताम्रपाषाण काल कहलाता है, आपको इतनी सी बात ध्यान में रखनी है, ठीक है। अब चलो बात कर लेते हैं फ्रेंड्स, तो इसका जो राइट आंसर रहने वाला दोस्तों फर्स्ट ऑप्शन है पत्थर के साथ तांबे का यूजेस, ठीक है, प्रयोग। चलो बात करते हैं सेकेंड क्वेश्चन की, तो मानव द्वारा प्रयोग की गई प्रथम धातु कौन थी, ठीक है। तो ये सबको पता होगा दोस्तों, जो सेकंड ऑप्शन भी राइट आंसर उस क्वेश्चन, ठीक है। तो मानव द्वारा प्रयोग किया जाने वाला प्रथम धातु दोस्तों तांबा था, ठीक है। तो पुनः ताम्रपाषाण का प्रयोग हुआ। इसके बाद दोस्तों लोहे का जो यूज़ है मनुष्यों को बहुत तरक्की पर ला दिया था। इस लोहे इस लौह युग में दोस्तों वह प्रकृति पुत्र से मनुष्य में तब्दील हो गए। तो प्रकृति पुत्र से प्रकृति पुत्र से दोस्तों मनुष्य में तब्दील होना ये दोस्तों कार्यकाल था, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है। चलो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो निम्न से निम्न में से किन जनजातियों को तांबा गलाने एवं उससे संबंधित उपकरण बनाने की कला से अपरिचित थे? तो देखो आप अगर कोई भी बुक उठा के पढ़ोगे, बुक्स उठाकर पढ़ोगे तो उसमें दोस्तों ये सारी क्वेश्चंस जो है मेंशन है। तो आपको या तो बुक रीडिंग करना होगा या तो या तो दोस्तों ये सेशन को कंप्लीट देखना होगा। मेरे जितने भी सेशन कंप्लीट करी हुई है दोस्तों वो सारे वो सारे कवर कर लो, don't worry about it दोस्तों, सारे क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन में आने के ज़्यादा चांसेस रहेंगे, ठीक है। चलो तो ये जो है तांबा गलाने की बात करें दोस्तों तो ये जो है फोर्थ ऑप्शन देखते हो मुंडा, ठीक है। तो इस उससे संबंधित उपकरण बनाने की कला से अपरिचित थे ये मुंडा, ठीक है। असुर, बिरजिया, बिरहोर ये तीनों दोस्तों प्राचीन काल के जनजाति हैं और ये दोस्तों इन्हीं को माना जाता है कि तांबे जो है तो ता, तांबे का जो उपकरण है और लोहे का जो उपकरण है इन्होंने स्टार्ट करी थी, ठीक है। तो देखिए मुंडा जनजाति ऐसी जनजाति थी जो तांबा गलाने एवं उससे संबंधित उपकरण बनाने की कला से परिचित था। वैसे ही जैसे असुर प्राचीन प्राचीनतम जनजाति होने के साथ लोहा गलाने का काम आज भी करते हैं, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना फोर्टी थ्री का जो फोर्थ ऑप्शन है दोस्तों वो राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है। चलो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो फोर्टी फोर क्वेश्चन की बात करें तो झारखंड के किस स्थान से तांबे की कुल्हाड़ी तथा तांबे की उनचास खानों के अवशेष मिले हैं, ठीक है। तो फोर्टी फोर का वन ऑप्शन तो हजारीबाग से, ठीक है। तो हजारीबाग से दोस्तों काफ़ी ऐतिहासिक साक्ष्य मिला है, तांबे की कुल्हाड़ी तथा तांबे की उनचास खानों का पता लगाया गया। देखिए जैनियों ने दोस्तों, ठीक है, जैनियों ने भी जैनियों ने भी दोस्तों काफ़ी साक्ष्य मिले हैं, जैनियों के भी दोस्तों काफ़ी साक्ष्य मिले हैं इस कार्यकाल में, ठीक है, आपको याद रखना है। चलो बात करते हैं कि राजमहल ट्रैप का निर्माण किससे हुआ था। राजमहल ट्रैप के निर्माण दोस्तों देखिए लावा के बहाव से राजमहल ट्रैप का निर्माण हुआ है, जबकि दरारों में लावा के बहाव से, ठीक है, दरारों में दरारों में दोस्तों लावा के बहाव से दक्कन लावा का निर्माण हुआ था, ठीक है, दक्कन लावा का निर्माण हुआ था, ओके। चलो अब इन चट्टानों के अवक्षेपण, ठीक है, अपक्षयन से लेटेराइट और बॉक्साइट का निर्माण हुआ है। इसकी ऊंचाई दोस्तों 900 मीटर मानी जाती है, ठीक है, 900 मीटर मानी जाती है। तो 45 का फर्स्ट ऑप्शन देखते हो लावा से, ठीक है। तो ये दोस्तों राज राजमहल ट्रैप जो है दोस्तों लावा से निर्माण हुआ है, आपको इतनी सी बात ध्यान रखनी है। चलो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो अपने से बात करते हैं क्वेश्चंस की। तो धारवाड़ क्रम की चट्टान में कौन सा खनिज पाया जाता है, ठीक है। तो इसमें दोस्तों मैं बताना चाहता हूँ कि लौह अयस्क पाया जाता है, ठीक है, सेकेंड ऑप्शन आप याद रखना। अब देखिए आपसे पूछा जाए कि गोंडवाना क्रम की जो चट्टानें हैं दोस्तों इसमें क्या पाया जाता है। गोंडवाना गोंडवाना क्रम की जो चट्टानें होती हैं दोस्तों इसमें मैं बताना चाहता हूँ फ्रेंड्स की जो है इसमें दोस्तों कोयला पाया जाता है, ठीक है। कोयला कहाँ पाया जाता है तो गोंडवाना क्रम की चट्टानों में पाया जाता है, ठीक है। देखिए राजमहल ट्रैप और दक्कन लावा की चट्टानों से बॉक्साइट तथा लेटराइट का निर्माण हुआ है, ठीक है। इस तरीके से आपको ध्यान रखना है। चलो बात करते हैं लेटराइट मिट्टी की प्रकृति क्या होती है।
लेटराइट मिट्टी की जो प्रकृति होती है दोस्तों वो अम्लीय होती है, ठीक है। तो लेटराइट मिट्टी को लावा के बहाव से बनी है, ठीक है। लेटराइट मिट्टी जो है दोस्तों लावा के बहाव से बनी होती है तथा अपक्षयन का परिणाम है, इसकी प्रकृति अम्लीय होती है। पूरा दक्कन ट्रैप लावा से बनी है, वहाँ की मिट्टी काली होती है, ठीक है। इस तरीके से ध्यान में रखना है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, ठीक है। अब फ्रेंड्स बात करते हैं क्वेश्चंस की, तो किस मिट्टी की प्रकृति क्षारीय होती है, ठीक है। तो ये दोस्तों फर्स्ट ऑप्शन तो जलोढ़ मिट्टी की जो प्रकृति है दोस्तों वो क्षारीय होती है, ठीक है। अब देखो, नदियों के द्वारा ऊपरी परत को काटती हुई गंगा मुहाने या नदियों के मुहाने पर जमा होती है। धान के लिए दोस्तों ये जो है धान के लिए जो है सबसे उपयुक्त है, इसकी प्रकृति क्षारीय होती है, तो धान के लिए बहुत ही उपयोगी जलोढ़ मिट्टी होती है। आपको इतनी सी बात ध्यान रखनी है। चलो बात कर लेते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन की। 49 क्वेश्चन की बात करें तो इसमें दोस्तों कि झारखंड विधानसभा में कितने सदस्य निर्वाचित होते हैं, ठीक है। तो ये सबको पता होना चाहिए दोस्तों, 81 निर्वाचित होते हैं, इलेक्टेड होते हैं, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और मनोनीत की बात करें दोस्तों तो एक होता है, ठीक है। तो झारखंड विधानसभा में दोस्तों इक्यासी सदस्य निर्वाचित होते हैं और एक सदस्य मनोनीत होते हैं, मतलब कि नॉमिनेटेड होते हैं। इस तरीके से ध्यान में रखना है। चलो बात करते हैं फिफ्टी क्वेश्चंस की। अब देखो बात करते हैं फ्रेंड्स कि बिहार राज्य पुनर्गठन विधेयक जो सन 2000 में लोकसभा से पारित हुआ, कितने भाग, अनुसूचियां तथा अनुच्छेद में विभाजित थे, ठीक है। तो इसकी जो बात करें दोस्तों फर्स्ट ऑप्शन देखते हो कि 10 भाग थे, 10 अनुसूचियां थी और 91 अनुच्छेद थे, ठीक है। इतनी सी बात आपको ध्यान में रखना है, ओके। बस इसी इतना ही बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो इसमें तो झारखंड में कितने मनोनीत सदस्य होते हैं, तो अभी आप हमने बताया था दोस्तों थर्ड ऑप्शन, तो वन नॉमिनेटेड, नॉमिनेटेड जो होते हैं दोस्तों वो वन होते हैं, मनोनीत तो जो होते हैं दोस्तों वो वन होते हैं। आपको इतनी सी बात ध्यान में रखना है, ठीक है। जो दोस्तों एंग्लो इंडियन होते हैं, क्या होते हैं दोस्तों, एंग्लो इंडियन होते हैं, एंग्लो इंडियन होते हैं, वही नॉमिनेटेड होते हैं। चलो बात करते हैं दोस्तों कि झारखंड में लोकसभा सदस्यों की कितनी निर्वाचित सदस्य होते हैं। लोकसभा की निर्वाचित सदस्यों की बात करें दोस्तों तो चौदह होती है, ठीक है। थर्ड ऑप्शन बात की, की बात करें तो ये राइट रहने वाला है। तो इसका जो बंटवारा देखिए, अनुसूचित जनजाति, अब हम आपसे सीट पूछे जा, जाए दोस्तों, एसटी की बात करें, एसटी की जो सीटें हैं दोस्तों इसमें ये पाँच आरक्षित की गई है, रिजर्व की गई है। एससी की बात करें दोस्तों तो एक सीटें रिजर्व की गई है और जो जनरल है दोस्तों सामान्य है, ये दोस्तों एट सीटें रिजर्व की गई है। तो टोटल मिला के दोस्तों चौदह सीटें जो हैं दोस्तों लोकसभा सदस्यों की सीटें निर्वाचित सदस्य हैं, ठीक है। इस तरीके से ध्यान में रखना है। अब चलो बात कर लेते हैं नेक्स्ट तो धनबाद जिले में डैश नामक स्थान में लौह इस्पात तैयार करने का प्रथम प्रयास सत्रह सौ उनासी में किया था, ठीक है। तो धनबाद में दोस्तों किस नामक स्थान में लौह इस्पात तैयार करने का प्रथम प्रयास सत्रह सौ उनासी में किया गया था, ठीक है। तो 53 का फोर्थ ऑप्शन तो झरिया में, ये सबको पता है। तो झरिया नामक स्थान में दोस्तों सत्रह सौ उनासी ईस्वी में झारखंड में सर्वप्रथम कोयला खनन का काम दामोदर घाटी निगम क्षेत्र के अंतर्गत झरिया में प्रारंभ हुआ था, ठीक है, दामोदर घाटी।
ठीक है, तो दामोदर दामोदर घाटी निगम जो है दोस्तों, दामोदर घाटी निगम क्षेत्र के अंतर्गत झरिया में स्टार्ट हो चुका था, ठीक है। और ये कहाँ है दोस्तों, तो धनबाद में है, ठीक है, धनबाद में। इतनी सी बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। और यहाँ दोस्तों कोयला का जो है सर्वाधिक भंडार होता है, इस तरीके से आपको भी ध्यान रखना है। चलो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो लौह इस्पात उद्योग के लिए कौन सी खनिजों की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है। तो 54 का आप फोर्थ ऑप्शन देखते हो, ये सभी है, ठीक है, लौह अयस्क, मैंगनीज और कोयला, ठीक है, ये सभी का रोल है दोस्तों। लौह इस्पात उद्योग के लिए लौह अयस्क, मैंगनीज और कोयला तथा जल की भी आवश्यकता होती है, तो जल की भी आवश्यकता होती है, इतनी सी बात आपको ध्यान रखनी है। तो ये सभी होंगे, ठीक है। अब चलो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। राज्य में सड़क मार्ग की कुल लंबाई कितनी है, ठीक है, ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं दोस्तों, ठीक है, ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो देखो 55 का जो सेकेंड ऑप्शन देख सकते हो दोस्तों, तैंतीस हज़ार चौबीस किलोमीटर, ठीक है। इतनी सी बात रखना है दोस्तों कि तैंतीस हज़ार चौबीस किलोमीटर राज्य में सड़क मार्ग की कुल लंबाई होती है, ठीक है। आ, बस इतनी सी बात है रखना। चलो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो यहाँ राष्ट्रीय राजमार्ग तथा राज्य स्तरीय राजमार्ग की अनुपातिक लंबाई क्या है, ठीक है। रेशियो रेशियो लॉन्ग पूछना है, अनुपातिक लंबाई के बारे में आपको बताना है, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन देख सकते हो यही है, ठीक है, one eight double four ratio one eight eight six, ठीक है। तो इतनी सी बात आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। देखिए राष्ट्रीय राजमार्ग की बात करें दोस्तों तो अठारह सौ चवालीस है, ठीक है। राष्ट्रीय राजमार्ग की बात करें, राष्ट्रीय राजमार्ग की बात करें तो अठारह सौ चवालीस है। और अगर राजकीय स्तर की, राज्य स्तरीय राजमार्ग की बात किया जाए तो अठारह हज़ार एक हज़ार आठ सौ छियासी है, ठीक है। तो ये राष्ट्रीय हो गया, ये राजकीय हो गया, इस तरीके से ध्यान में रखना है। चलो अब बात कर लेते हैं फिफ्टी सेवन क्वेश्चंस की। तो अविभाजित बिहार का सबसे पुराना कॉलेज कौन सा था, ठीक है। अविभाजित बिहार का सबसे पुराना कॉलेज कौन सा था, तो जो फर्स्ट ऑप्शन तो संत कोलम्ब, संत कोलम्बस कॉलेज, ठीक है। तो अविभाजित बिहार का सबसे पुराना कॉलेज दोस्तों संत कोलम्बस है। ये दोस्तों अठारह सौ निन्यानवे में, ठीक है, अठारह सौ निन्यानवे में दोस्तों डबलिन यूनिवर्सिटी मिशन द्वारा स्थापित करी गई थी, डबलिन, ठीक है, डबलिन आपको याद रखना है। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि डबलिन यूनिवर्सिटी मिशन द्वारा स्थापित की गई थी। यह झारखंड का प्रथम महाविद्यालय था, ठीक है, फर्स्ट यूनिवर्सिटी था झारखंड में। चलो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि किस मिशनरी को संथालों के बीच उत्कृष्ट कार्य करने के लिए आदरपूर्वक एपोस्टल ऑफ संथाल्स कहा जाता है, ठीक है। तो ये ऐसे ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और ये मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, याद रखना, ठीक है। तो 58 का फर्स्ट ऑप्शन देखते हो डॉक्टर एंड्रयू कैम्बेल, ठीक है। डॉक्टर एंड्रयू कैम्बेल को संथालों के बीच उत्कृष्ट कार्य करने के लिए आदरपूर्वक अपोस्टल ऑफ संथाल कहे जाते थे, अर्थात संथालों का देवदूत, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, संथालों का देवदूत, ठीक है। इन्हें दोस्तों कैसर हिंद की उपाधि से नवाजा गया था, केसर हिंद के उपाधि से दोस्तों नवाजा गया था। इतनी सी बात आपको ध्यान में रखनी है। अब देखिए 59 क्वेश्चन की बात करें तो किस मिशन ने अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में हजारीबाग में संत कोलंबस कॉलेज खोला, जो अविभाजित बिहार का सबसे पुराना कॉलेज था? तो ये क्वेश्चन हमने जस्ट जस्ट दोस्तों अभी एक एक क्वेश्चन के पहले क्वेश्चन देखा था। तो ऐसे क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछते हैं कि आपको पता भी नहीं चलता। तो एक ही क्वेश्चन के दो तीन तरीके से क्वेश्चन बन सकते हैं। तो फोर्थ ऑप्शन है डबलिन यूनिवर्सिटी मिशन, ठीक है, अभी हमने पढ़ा था इसके बारे में तो और ज़्यादा नहीं जानते हैं। सिक्सटी क्वेश्चन की बात करें तो फादर कॉन्स्ट फादर कंस्टांट लिवेंस, जिन्हें जनसाधारण लिबिन साहब कहकर पुकारता था, किस मिशन से जुड़े हुए थे? तो सिक्सटी का सेकेंड ऑप्शन तो रोमन कैथोलिक मिशन, ठीक है। तो याद रखना दोस्तों, फादर कंस्टांट लिवेंस जिन्हें जनसाधारण लिबिन साहब कहकर पुकारते थे, रोमन कैथोलिक मिशन से जुड़े हुए थे, ठीक है। चलो अब बात करते हैं क्वेश्चंस की। तो 61 क्वेश्चन की बात करें तो झारखंड में जनजातियों के उत्थान हेतु प्रयासरत संस्थान कौन सी थी? तो देखिए मैं बताना चाहता हूँ कि सुरभि एक समाज सेवी संस्था है, ठीक है। सुरभि एक समाज सेवी संस्था है दोस्तों, ठीक है। जनजातियों के सामाजिक, सांस्कृतिक, शैक्षणिक और आर्थिक उत्थान हेतु प्रयासरत है। इसके बहुत सारे केंद्र हैं, ठीक है, इसके बहुत सारे सेंटर हैं, ठीक है, इसके बहुत सारे सेंटर हैं दोस्तों। इसे राज्य सरकार तथा केंद्र सरकार द्वारा फंड मिलता है, राज्य सरकार तथा केंद्र सरकार द्वारा इसे फंड की प्राप्ति होती है। चलो बात करते हैं क्वेश्चंस की। तो झारखंड में धनबाद जिला में स्थित गर्म जलधारा का झरना कहाँ स्थित है? तो सेकेंड ऑप्शन देखते हो तेतुलिया में, ठीक है। तो गर्म जलधारा का झरना धनबाद के तेतुलिया में स्थित है, जबकि हजारीबाग में स्थित सूरज कुंड को, ठीक है, सूरज कुंड, ठीक है, सूरज कुंड जो भारत का सबसे गर्म कुंड है, पानी का तापमान भारत में सर्वाधिक 44 डिग्री सेल्सियस है। इसके पानी के स्नान से चर्म रोग तथा अन्य सारे रोगों से मुक्ति मिलती है, ठीक है। तो ये मानी जाती है। और दोस्तों इसमें जो है इसका जो टेम्परेचर, ये जो है पानी का तापमान भारत में सर्वाधिक 44 डिग्री होती है, याद ये याद रखना है। और ये दोस्तों सूरज कुंड जो है, सूरज कुंड की बात करें तो ये दोस्तों भारत का सबसे गर्म कुंड है, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आपसे, ठीक है। तो सेकेंड ऑप्शन आप देख सकते हो। चलो बात करते हैं 63 क्वेश्चंस की। तो दामोदर एवं भेड़ा नदी के संगम पर स्थित जलप्रपात कौन सा है? दामोदर एवं भेड़ा नदी के संगम पर जो जलप्रपात की बात करें, वाटरफॉल की बात करें दोस्तों, तो ये फर्स्ट ऑप्शन है रजरप्पा, ठीक है। तो दामोदर एवं भेड़ा नदी के संगम पर रजरप्पा जलप्रपात स्थित है। इसे शक्तिपीठ का दर्जा दिया हुआ है, ठीक है, इसे शक्तिपीठ का दर्जा दिया हुआ है। यह एक बेहतरीन पर्यटन स्थल है। यह रामगढ़ जिला में स्थित है। कहाँ पे स्थित है दोस्तों? रामगढ़ जिला में स्थित है। आपको इतनी सी बात ध्यान में रखनी है।
अब फ्रेंड्स बात करते हैं क्वेश्चन की, तो एशिया का प्रथम मीथेन गैस कुआं किस राज्य में मिला था? ठीक है, तो हम लोग ऑप्शन की ओर बढ़ते हैं। फ्रेंड्स बताना चाहता हूं कि इसमें जो है देखो ये बोकारो में स्थित है, आपको पता होना चाहिए। देखिए एशिया का प्रथम मीथेन गैस कुआं दोस्तों पर्वतपुर, ठीक है, पर्वतपुर जो कि कहाँ स्थित है दोस्तों, तो ये जो है बोकारो में स्थित है, तो ये बोकारो में स्थित है। और इसको ये यह जो कोयला है ये कोयला क्षेत्र में ट्रैप्ड गैस मिलते हैं, ठीक है, trapped double P E D trapped gas है जो खदानों में विस्फोट के लिए जिम्मेदार है, इसे दलदली गैस भी कहते हैं। और दोस्तों बताना चाहता हूँ कि चावल की खेती से सबसे ज़्यादा उत्पन्न होने वाली ये गैसेज हैं, तो मीथेन गैस आपको ध्यान रखना है। और यहाँ जो है दोस्तों आपको ये फोर्थ ऑप्शन देख सकते हो, इनमें से कोई नहीं है, मतलब कि बोकारो ज़िले में स्थित है, ठीक है। इस तरीके से ध्यान में रखना है। बात करते हैं क्वेश्चन की, तो अनुसूचित क्षेत्रों में अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन एवं नियंत्रण के संबंध में जानकारी संविधान की किस किस अनुसूची में दी गई है, ठीक है। तो 65 का जो राइट आंसर रहने वाला दोस्तों फोर्थ ऑप्शन देखे तो पाँचवीं व छठी, ठीक है। तो संविधान के खंड नाइन में, ठीक है, संविधान के खंड नाइन के अनुच्छेदों के अंतर्गत पांचवीं अनुसूची व छठी अनुसूची में दी गई है, ठीक है। तो फोर्थ ऑप्शन भी राइट आंसर क्वेश्चन। चलो बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो 11 अगस्त 1942 ईस्वी भारत में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान किस प्रसिद्ध महिला आंदोलनकारी को हजारीबाग में गिरफ्तार करके भागलपुर जेल भेजने का आदेश दिया गया, ठीक है। तो सेकेंड ऑप्शन देखते तो श्रीमती सरस्वती देवी, ठीक है। तो भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान 11 अगस्त 1942 ईस्वी को हजारीबाग में श्रीमती सरस्वती देवी के नेतृत्व में एक विशाल जुलूस निकाला गया था। उसी दिन सरस्वती देवी को गिरफ्तार कर भागुल भागलपुर जेल भेज भेजने का आदेश दिया गया था, ठीक है। इस तरीके ध्यान में रखना। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो आदिम मानव द्वारा निर्मित चित्रशैल, चित्र दीर्घा, विशाल खुला सूर्य मंदिर और गुफाओं के चित्र कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो 66 का जो सेकंड देखिए हजारीबाग जिले के इसको नामक स्थान से, ठीक है, यहाँ पे जो इसको देख रहे हो सेकेंड ऑप्शन, ठीक है। तो हजारीबाग जिले के इसको नामक स्थान से एक पत्थर के बड़े खंड पर आदिम मानव द्वारा निर्मित चित्र, शैल चित्र, दीर्घा, विशाल खुला सूर्य मंदिर और गुफाओं के चित्र प्राप्त हुए हैं, ठीक है। तो इसको जो है दोस्तों ये कहाँ है? हजारीबाग, ठीक है। चलो बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो चेरो वंश की स्थापना किसने करी थी? तो 68 का जो फर्स्ट ऑप्शन तो भगवत राय ने करी थी, ठीक है। तो चेरो वंश की स्थापना भगवत भागवत राय ने करी थी। चेरो वंश के राजाओं का राज्य क्षेत्र पलामू था, ठीक है, पलामू था। और दोस्तों चेरो ने रक्सैलों को अपदस्थ कर पलामू में अपनी सत्ता स्थापित करी थी, ठीक है। तो रक्सैलों को रक्सैलों को भगा के दोस्तों अपनी जो है सत्ता स्थापित करी थी। इतनी सी बात आपको ध्यान में रखनी है। चलो बात करते हैं अगले क्वेश्चन की।
तो तिलका मांझी को कहाँ फांसी दी गई थी? ये दोस्तों मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में बहुत बार पूछे गए हैं, ठीक है। तो ये आने के ज़्यादा चांसेस हैं। तो थर्ड ऑप्शन देखते हो भागलपुर में, ठीक है। तो सत्रह सौ पचासी में आपको याद रखना है दोस्तों कि जो है सत्रह सौ पचासी ईस्वी में तिलका मांझी को धोखे से गिरफ्तार कर लिया गया था और भागलपुर में बरगद के पेड़ पर लटका कर फांसी दे दी गई थी। वह स्थान आज भी दोस्तों भागलपुर में बाबा तिलका मांझी चौक के नाम से जाना जाता है, ठीक है। बाबा तिलका मांझी चौक से जाना जाता है, के नाम से जाना जाता है, ठीक है। चलो इतनी सी बात ध्यान रखनी है। चलो बात करते हैं अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में झारखंड की किस सेना का योगदान उल्लेखनीय रहा है। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो सेवेंटी का जो सेकंड ऑप्शन देखे तो मुक्ति वाहिनी सेना, ठीक है। तो अठारह सौ सत्तावन में अठारह सौ सत्तावन में दोस्तों इसके विद्रोह में ठाकुर विश्वनाथ शाही और पांडे गणपत राय की मुक्ति वाहिनी सेना का योगदान उल्लेखनीय रहा है, ठीक है। चलो अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो क्वेश्चन है दोस्तों, कपास बो चरखा चलाओ कपड़ा बुनो छोटा नागपुर आज़ाद हो जाएगा, ये उक्ति किसकी है, ठीक है। तो ये 71 का थर्ड ऑप्शन देखते हो महात्मा गांधी की थी दोस्तों, ठीक है। देखो झारखंड के कांग्रेसियों द्वारा गांधी जी से अपील की गई थी कि वे छोटा नागपुर को आज़ाद घोषित कर दें, ठीक है। लेकिन गांधी जी ने उत्तर दिया था कि कपास बो चरखा चलाओ कपड़ा बुनो छोटा नागपुर आज़ाद हो जाएगा, ठीक है। तो ये महात्मा गांधी जी का है ना, ये जो है दोस्तों कहना था। चलो बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो जमशेदपुर में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किसने करी थी, ठीक है। तो 72 का जो यहाँ पे आप नन्नी गोपाल मुखर्जी, ठीक है। तो याद रखना है दोस्तों कि जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान नमक कानून, ठीक है, नमक कानून का उल्लंघन झारखंड के लगभग सभी क्षेत्रों में होने लगा था। तो जमशेदपुर में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व नन्नी गोपाल मुखर्जी ने करी थी, ठीक है। चलो बात करते हैं स्वर्ण रेखा नदी घाटी परियोजना की शुरुआत किस वर्ष में हुई थी। तो 73 का थर्ड ऑप्शन देख सकते हो, ठीक है, 1982 से 83 तक, ठीक है। इसमें दोस्तों की स्वर्ण रेखा नदी घाटी परियोजना की शुरुआत इतने में तो करी गई थी। यह परियोजना वर्ल्ड बैंक के आर्थिक सहायता से चलाई जा रही है, ठीक है। तो याद रखना है कि वर्ल्ड बैंक के आर्थिक सहायता से चलाई जा रही है, आपको इतनी सी बात ध्यान में रखनी है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो झारखंड में द्वितीय राजभाषा का दर्जा किस भाषा में को दिया गया है? द्वितीय राजभाषा फर्स्ट तो आपको पता होगा दोस्तों कि वो क्या है, हिंदी है, ठीक है। तो ये द्वितीय की बात करें दोस्तों तो इसमें जो है संथाली एवं बांग्ला, ठीक है। तो ये संथाली यहाँ पे है, फर्स्ट ऑप्शन देख सकते हो। बांग्ला को भी दोस्तों झारखंड की द्वितीय राजभाषा और उर्दू को भी दी गई है, दर्जा दिया गया था। झारखंड की सर्वप्रथम भाषा हिंदी है, हिंदी को झारखंड की प्रथम राजभाषा होने का गौरव प्राप्त है। चलो बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अब बात करते हैं फ्रेंड्स की 2011 की जनगणना के अनुसार न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाले जिले कौन से हैं। ये बहुत ही आसान क्वेश्चन रहने वाले हैं और ये बार बार पूछे जाने वाले क्वेश्चन है, मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है दोस्तों, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी है और आपके आने वाले एग्जामिनेशन में पूछने के ज़्यादा चांसेस हैं। तो ये सिमडेगा आपको सबको पता होगा दोस्तों। अब इसकी स्क्वायर फीट की, स्क्वायर किलोमीटर की बात करें कितने विस्तृत है, तो देखिए सिमडेगा की बात करें दोस्तों तो स्क्वायर किलोमीटर, स्क्वायर किलोमीटर में विस्तृत है, ठीक है। अगर आपसे पूछा है दोस्तों, और अगर आपसे पूछा जाए कि लातेहार की बात कर किया जाए, लातेहार की बात की जाए तो दोस्तों 169 पर स्क्वायर किलोमीटर है। डालमा की, डालमा की बात करें दोस्तों तो इसका जो है 191 स्क्वायर किलोमीटर है, ठीक है। और अगर आपसे पूछा वेस्ट सिंहभूम की बात करें, पश्चिमी सिंहभूम की बात करें तो 208 स्क्वायर किलोमीटर है, ठीक है। तो इतनी सी बात आपको ध्यान रखनी है। तो ये सिमडेगा रहने वाला है राइट आंसर। चलो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। इसमें दोस्तों हुंडरू जलप्रपात का निर्माण किस पठार से होता है? तो सेकेंड ऑप्शन तो रांची पठार से होता है। सबको पता है कि हुंडरू जलप्रपात का निर्माण दोस्तों रांची पठार से होता है। इसकी ऊंचाई की बात करें तो 73 मीटर है, ठीक है, 73 मीटर है। हुंडरू जलप्रपात दोस्तों कौन सी नदी पे स्थित है? तो सोनरेखा नदी पे, ठीक है, सोनरेखा नदी पे स्थित है। इतनी सी बात ध्यान रखनी है। चलो बात कर लेते हैं आगे। आगे क्वेश्चन की बात करें, चक्रधरपुर की रजवाड़ी किला किस जिले में स्थित है? ठीक है, तो 77 का फर्स्ट ऑप्शन तो पश्चिमी सिंहभूम, वेस्ट सिंहभूम में आपको इतनी सी बात ध्यान रखनी है, ठीक है। और इसका निर्माण दोस्तों 1910 से 20, 1910 से 20 ईस्वी तक चला था, ठीक है। और इसके दौरान दोस्तों नरपति सिंह ने कराया, इसका जो ये जो इसका दौरान जो है तो नरपति सिंह ने करवाया था। यह राजवाड़ी ईंटों से निर्मित है, ठीक है, राजवाड़ी ईंटों से निर्मित है। बस इससे ज़्यादा और क्वेश्चन नहीं। बात करते हैं क्वेश्चन की, तो टिस्को की स्थापना किस वर्ष की गई थी? टिस्को, तो ये बहुत ही मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है और ये प्रीवियस क्वेश्चन है और बहुत सारे एग्जामिनेशन में भी पूछे गए हैं, ठीक है। तो थर्ड ऑप्शन तो हो 1907, ठीक है। तो झारखंड, तो आपको याद रखना है दोस्तों कि जो है टिस्को की स्थापना साक्षी जमशेदपुर टाटा में, ठीक है, साक्षी जमशेदपुर टाटा द्वारा 1907 ईस्वी में की गई थी। इसमें दोस्तों देखो, अब इसमें बात करें तो 1911 में आपसे पूछा तो 1911 में जो है वो आयरन, आयरन की प्रोडक्शन स्टार्ट हो गई थी, आयरन की प्रोडक्शन स्टार्ट हो गई थी। और अगर स्टील की बात करें तो 1914 में दोस्तों स्टील का प्रोडक्शन स्टार्ट हो गई थी, ठीक है। तो इस तरीके से 1911 में आयरन की, 1914 में स्टील की हो गई थी। इतनी सी बात ध्यान रखनी है। चलो अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। झारखंड के पूर्वी भाग तथा पाकुड़ के क्षेत्र में किस प्रकार की मिट्टी मिलती है? तो 79 का जो फर्स्ट ऑप्शन तो हो नवीन जलोढ़ मिट्टी, ठीक है। तो इतनी सी बात ध्यान रखनी है। चलो इससे ज़्यादा कुछ नहीं। अब चलो बात करते हैं कि तालाब द्वारा सबसे अधिक सिंचाई किस जिला में होती है। तो तालाब से बात करें दोस्तों तो ये जो है झारखंड में प्रथम स्थान देवघर जिला का है, ठीक है। तो देवघर ये फर्स्ट ऑप्शन रहने वाला है। तो देवघर जिले की बात करें दोस्तों, ठीक है, तो यहाँ कुल सिंचाई भूमि जो है, कुल सिंचित भूमि का जो है दोस्तों forty nine point three, forty nine point three percent भाग की सिंचाई तालाब द्वारा की गई है, ठीक है। इसके बाद क्रमशः दोस्तों जो है धनबाद की बारी आती है। तो धनबाद में दोस्तों 43%, लगभग 43.8% है। और साहेबगंज की बात करें, साहेबगंज की बात करें दोस्तों तो इसका जो है 43, इसका जो है लगभग फोर्टी, ट्वेंटी सेवन, ठीक है, sorry twenty seven point seven percent जो है सिंचाई की जाती है, ठीक है। अब चलो आगे क्वेश्चंस की बात करते हैं तो यहाँ देवघर हो जाता है आपका आंसर। अब 81 क्वेश्चन की बात करें तो डॉक्टर श्रवण कुमार गोस्वामी को प्रथम पुरस्कार किस कृत के लिए प्रदान किया गया, ठीक है। तो 81 का जो फोर्थ ऑप्शन देखते हो जंगल तंत्रम, ठीक है।
तो दोस्तों डॉक्टर श्रवण कुमार गोस्वामी की प्रथम औपन्यासिक कृति के रूप में जंगल तंत्रम, ये दोस्तों उन्नीस सौ नाइनटीन सेवेंटी नाइन, उन्नीस सौ उनासी को मनाया जाता है, माना जाता है। इस कृति पर इस इन्हें प्रथम राधा कृष्ण पुरस्कार प्रदान किया गया था, ठीक है। तो राधा कृष्ण पुरस्कार ये भी आपको ध्यान रखना है। चलो बात कर लेते हैं कि बिरसा कृषि विश्वविद्यालय झारखंड के किस जिले में स्थित है। सबको पता होना चाहिए दोस्तों, ये जो है ये जो है दोस्तों रांची जिले में स्थित है, ठीक है। तो बिरसा कृषि विश्वविद्यालय झारखंड राज्य के रांची जिले में स्थित है। इसकी स्थापना दोस्तों नाइनटीन एटी, उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी में करी गई थी, ठीक है। चलो अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, ठीक है। 83 क्वेश्चन की बात करें तो पंचपरगनिया भाषा क्षेत्र में शिष्ट साहित्य का आरंभ किस कवि से माना जा सकता है? तो 83 का सेकेंड ऑप्शन देख सकते हो, ठीक है, विनोद सिंह, ठीक है। तो पंचपरगनिया भाषा क्षेत्र में शिष्ट साहित्य का आरंभ वनंदिया या विनोदिया कवि से माना जाता है। उनका मूल नाम विनोद सिंह बताया जाता है, ठीक है। चलो अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो एटी फोर क्वेश्चन की बात करते हैं तो मोहन कुमार मंगलम स्टेडियम कहाँ स्थित है? दोस्तों मोहन कुमार मंगलम स्टेडियम झारखंड राज्य के बोकारो जिले में स्थित है, ठीक है। तो सेकंड ऑप्शन भी राइट आंसर क्वेश्चन। चलो बात करते हैं दोस्तों, ये जो है ये जो है दोस्तों लास्ट क्वेश्चन शायद रहने वाले हैं और देख लेते हैं होगा। कार्तिक पूर्णिमा के दिन विशेष रूप से किस नृत्य का प्रदर्शन किया जाता है? तो 85 का फर्स्ट ऑप्शन तो नचनी नृत्य, ठीक है। तो नचनी एक पेशेवर नृत्य है। नचनी जो है दोस्तों स्त्री, ठीक है, नचनी जो है, नचनी जो है दोस्तों स्त्री, ओके। और न, रसिक जो है दोस्तों, रसिक जो है दोस्तों ये पुरुष नर्तक माना जाता है, ठीक है। तो इतनी सी बात ध्यान में रखनी थी, ठीक है। और ये दोस्तों पूर्णिमा के कार्तिक पूर्णिमा के दिन विशेष रूप से इस, इस नृत्य का प्रदर्शन किया जाता है, ठीक है। चलो तो कार्तिक पूर्णिमा भी आपसे मास भी पूछ लेते हैं, मंथ भी पूछ लेते हैं, ठीक है। तो 85 का फर्स्ट ऑप्शन, ठीक है, नचनी नृत्य। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो यहाँ है दोस्तों बिरसा मुंडा तकनीकी छात्रवृत्ति में झारखंड राज्य सरकार की भागीदारी कितनी है? तो 86 का आप फोर्थ ऑप्शन देखते हो 100%, ठीक है। तो बात करते हैं कि बिरसा मुंडा तकनीकी छात्रवृत्ति में झारखंड राज्य की भागीदारी दोस्तों 100% है। इस योजना का आरंभ दोस्तों 1 अप्रैल 2001 मानी जाती है, ठीक है, 1 अप्रैल 2001 से शुरू हुआ था, ठीक है। तो इस तरीके से ध्यान रखना है, डेट भी आपसे पूछ सकते हैं, ठीक है। तो ये सारे के सारे मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन हैं। अब फ्रेंड्स बात करते हैं क्वेश्चन की, तो किस घाटी निगम के अंतर्गत जल जल विद्युत केंद्रों की स्थापना करी गई है? तो 87 का आप सेकंड ऑप्शन देखते हो दामोदर घाटी निगम, ठीक है। तो तिलैया तिलैया पंचायत तथा मैथन, ठीक है, तिलैया पंचायत तथा मैथन में दामोदर घाटी निगम के अंतर्गत जल विद्युत केंद्रों की स्थापना करी गई है। चलो अब बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। तो 88 क्वेश्चन की बात करें तो किस आंदोलन के बाद संथाल क्षेत्र को एक पृथक नॉन रेगुलेशन जिला बनाया गया था? तो 88 का फोर्थ ऑप्शन तो संथाल आंदोलन, ठीक है। तो संथाल विद्रोह के संथाल विद्रोह के दमन के बाद संथाल क्षेत्र को एक पृथक नॉन रेगुलेशन जिला बनाया गया था, जिसे संथाल परगना का नाम दिया गया था, ठीक है। चलो अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। 89 क्वेश्चन है दोस्तों कि शिलेर बाड़ी नामक मकान कहाँ स्थित था? शिलेर बाड़ी, ठीक है। तो ये दोस्तों थर्ड ऑप्शन देखते हो देवघर में स्थित था, ठीक है। तो शिलेर बाड़ी नामक मकान देवघर में स्थित था। क्रांत क्रांतिकारी इस मकान का उपयोग बम बनाने तथा अपने सहयोगियों को प्रशिक्षित करने में किया करते थे। 1915 ईस्वी में, ठीक है, 1915 ईस्वी में इस मकान से बम बनाने की सामग्रियां बरामद हुई थी, ठीक है। तीसरी बात आपको ध्यान में रखनी है। बात करते हैं कि प्रफुल्ल चंद्र पटनायक और उनके तीन सर्वाधिक सक्रिय साथियों को पकड़ने के लिए कितने रुपए का इनाम घोषित किया गया था? तो 90 का थर्ड ऑप्शन देख सकते हो, दो हज़ार रुपये, ठीक है। तो दोस्तों भारत छोड़ो आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान संथाल परगना क्षेत्र में प्रफुल्ल चंद्र पहाड़िया पहाड़िया लोगों के बीच काफ़ी लोकप्रिय थे, ठीक है। प्रफुल्ल चंद्र पटनायक और उनके तीन सर्वाधिक तीन सर्वाधिक सक्रिय साथियों को पकड़ने के लिए दोस्तों अंग्रेजी हुकूमत ने दो सौ रुपये का इनाम घोषित किया था, दो सौ रुपये का इनाम घोषित किया था। आज के डेट में इसकी कीमत दोस्तों दो करोड़ से भी ज़्यादा है, ठीक है। इस तरीके से ध्यान में रखनी है, बीस करोड़ से भी ज़्यादा हो सकती है। तो I think दोस्तों यहाँ से जो है आपने बहुत सारे क्वेश्चंस को गेन किया है। दोस्तों ये जो है क्लास टेन था, ये क्लास टेन था दोस्तों। इससे पहले हमने बहुत सारी क्लासेस को कवर की है, तो अगर आपने नहीं देखा हुआ तो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट पे जरूर विजिट करना, वहाँ मिल जाएगी। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन दोस्तों excise constable से रिलेटेड प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो है सारे सब्जेक्ट का हमने करा दी है, ठीक है। अगर आप सीजीएल की भी तैयारी करते हो तो यहाँ दोस्तों बेस्ट कंटेंट के साथ आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी प्रोवाइड की जाती है, न्यू अपडेट के साथ लेटेस्ट अपडेट भी दी जाती है, न्यू वीडियोज़ भी दी जाती है। तो अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ चैनल को तो सब्सक्राइब जरूर करें। तो हम आ, हम लोग दोस्तों नेक्स्ट जो क्लासेस करेंगे <clears throat> उसमें दोस्तों साइंस क्लासेस होगा, ठीक है, साइंस के क्लासेस होगा एक्साइज कांस्टेबल के लिए। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मैं देना चाहता हूं दोस्तों, ये आपको जनरल नॉलेज जो है दोस्तों सीजीएल के लिए, दोस्तों सीजीएल के लिए जनरल नॉलेज का जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग दोस्तों दोस्तों मिलते हैं लेटेस्ट अपडेट और वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।